कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा, अधूरे ज्ञान से कोई लाभ प्राप्त नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Astro Sach पर। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। 21 अगस्त 2023 के सावन के महान सोमवार के दिन करें 108 चावल दो लौंग का यह माह उपाय, आपके हर जी का दुख हो जाएगा खत्म। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके जीवन में खींचा हुआ चला आएगा धन। दोस्तों, 21 अगस्त 2023 को सावन महीने का पहला सोमवार पड़ने जा रहा है। यह कोई साधारण सा सोमवार नहीं है, बल्कि महान सोमवार है। बताया जा रहा है महाशिवरात्रि के बराबर का यह ताकतवर सोमवार होगा, जिस दिन अगर आप थोड़ी सी भी पूजा साधना और उपाय करते हैं तो साक्षात आपको भोलेनाथ का वो आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद जीवन से आपके हर दुख तकलीफ परेशानी खत्म हो जाएगी। दूसरी तरफ अगर आप सावन के सोमवार के दिन 108 चावल और दो लौंग का वह कर लेते हैं, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं, जिसके बारे में साफ साफ हमारे धर्म शास्त्रों में लिखा हुआ है, तो आपकी कैसी ही इच्छा हो वह अवश्य ही पूरी हो जाएगी। देखिए दोस्तों, धर्म शास्त्र में साफ साफ लिखा हुआ है, ज्येष्ठ महीने में भगवान विष्णु जी को खुश करना बहुत ही ज्यादा शुभ और फलदायी माना जाता है। इसी महीने भगवान शिव जी की भी आराधना की जाती है ताकि उनकी हमको कृपा हासिल हो सके। आखिर इस महीने भगवान भोलेनाथ और भगवान विष्णु जी की कृपा कैसे पाया जा सकता है, चलिए आपको बताते हैं। देखिए, भगवान विष्णु जी भगवान भोलेनाथ जी को अपने इष्ट मानते हैं। भगवान भोले भोलेनाथ जी भगवान विष्णु जी को अपना इष्ट मानकर की पूजा करते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि ज्येष्ठ महीने के पहले सोमवार के दिन अगर कोई भी व्यक्ति थोड़े से भी उपाय करता है, उस थोड़े से उपाय से उसको करोड़ों गुना लाभ मिलता है। सोमवार के दिन वह उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों, तो आपके जीवन का कोई तकलीफ हो, दुख हो, दर्द हो, शानी हो, वो हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी और आपके जीवन की जो भी इच्छा होगी, चाहे वो नौकरी संबंधित हो, चाहे बंद पड़े व्यापार को चलाने की इच्छा हो, चाहे संतान हासिल की इच्छा हो या कैसी भी इच्छा हो, वह अवश्य ही पूरी होगी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, सोमवार के दिन अगर आप अपने जीवन का बस दो या चार मिनट निकाल कर के चावल और लौंग का वह उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो मान के चलिए दोस्तों, आपके जीवन में आपका रुका हुआ धन आपको मिल जाएगा। आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। आपका बंद पड़ा व्यापार जो चल पड़े देगा। आपके जीवन में आप बहुत ही कामयाब होंगे। जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता हासिल होगी, क्योंकि यहाँ पर आपको साक्षात भगवान विष्णु जी और भगवान भोलेनाथ जी का आशीर्वाद और वरदान हासिल होगा। इसीलिए दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ और भगवान बिरसा जी की कृपा और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। भगवान विष्णु जी, भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता हासिल हो। तो दोस्तों, पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लें दीजिए जय भगवान विष्णु, जय भगवान भोलेनाथ जी की। और एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा ताकि आपकी राशि के अनुसार हमको कोई भी उपाय पता चलता है, जिस उपाय से आपको कोई लाभ पहुंच सके वह हम आपको आपके रिप्लाई के माध्यम से बता देंगे। इसी लिए दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक आपने ही लिए नहीं अपने पूरे परिवार के भले के लिए देखिएगा। देखिए दोस्तों, ये जितने भी उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं ये ऐसे उपाय हैं जो बड़ी आसानी से आप दो चार मिनट निकाल करके सोमवार के दिन कर सकते हैं। और यकीन मानिए दोस्तों, इस सोमवार के दिन पूरे सोलह तरीके के ऐसे शुभ योग बन रहे हैं जो आपके जीवन में एक चमत्कारी बदलाव लेकर के आएंगे अगर आपने यह उपाय कर लिए जिसके बारे में आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों, एक एक करके हम आपको सारे उपायों के बारे में बताते हैं, परंतु आपसे निवेदन है वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। भगवान शिव को जप करता दुख हटा माना जाता है। भगवान शिव सृष्टि के संचालन करते हैं। कहा जाता है कि अगर किसी भी मनुष्य के जीवन में किसी भी तरह की परेशानी चल रही हो, किसी भी तरह की दिक्कत का सामना कर रहा हो, सोमवार के दिन अगर वह भगवान भोले को एक लोटा जल अर्पित करें, उसके बाद एक सौ आठ चावल का दान करें, भगवान भोलेनाथ को वह अर्पित करें तो माना जाता है इतना करने भर से उस व्यक्ति के जीवन के सारे कष्ट, सारी परेशानियां, सारी दिक्कतें हमेशा के लिए खत्म हो जाती हैं। बस आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा, भगवान भोलेनाथ को आप एक सौ आठ चावल के दाने चढ़ाने जा रही हैं, वो टूटे फूटे नहीं होने चाहिए, क्योंकि कभी भी भगवान भोलेनाथ जी को कोई भी खंडित चीज हम नहीं चढ़ाते हैं। दूसरा, अगर आप चाहते हैं कि जो आपके गुप्त शत्रु हैं आपको जो नुकसान पहुंचाना चाहते हैं वो आपका कुछ भी न बिगाड़ पाए, तो दोस्तों सोमवार के दिन जाएं, किसी भी शिवालय जाएं, वहां पर पहले एक लोटा जल भगवान भोलेनाथ को अर्पित करें, उसके बाद भगवान भोलेनाथ को दो लौंग अर्पित करें। इतना करने भर से आप मान के चलिए दोस्तों, जो आप के गुप्त शत्रु हैं, जो आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, वह आप कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। ये उपाय सिर्फ ज्येष्ठ महीने के पहले सोमवार के दिन किया था और माना जाता है सोमवार के दिन दो लौंग का आप यह उपाय करते हैं तो आपके जो भी शत्रु होते हैं वह।
का कुछ भी नहीं बिगाड़ पाते हैं, क्योंकि भगवान भोलेनाथ किसी भी व्यक्ति को अगर आशीर्वाद दे दें तो उस व्यक्ति का साक्षात्कार भी आकर के कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। तीसरा, अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में चारों दिशाओं से धन आना शुरू हो जाए तो दोस्तों यह उपाय कीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। और दोस्तों यह उपाय अगर आप करते हैं तो मान के चलिए आपके जीवन में जो धन आएगा वो रुके भी, टिकेगा भी और उसमें वृद्धि भी होगी। भगवान भोलेनाथ जी के मंदिर जाने से पहले आपको ऐसा एक लोटा जल लेना है जो आपके घर का जल हो और उसमें दो चार बूंद गंगाजल मिला लेना है, क्योंकि गंगाजल मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाता है। फिर इसी पानी को आपको भगवान भोलेनाथ को अर्पित करना है। उसके बाद 108 गेहूं के दाने भग भगवान भोलेनाथ जी को चढ़ाना है। अगर यह उपाय आपने सोमवार के दिन कर लिया तो आपके जीवन में जहां पर एक तरफ धन संबंधित सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी, दूसरी तरफ आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से खींचा हुआ चला आएगा और जो धन वो रुकेगा भी, टिकेगा भी और उसमें वृद्धि भी होगी। चौथा उपाय जो बताने हम जा रहे हैं आपको यहाँ है दोस्तों इच्छा पूर्ति का महा उपाय। और यह उपाय जो भी करता है उस व्यक्ति की इच्छा पूरी हो जाती है। अगर आप चाहते हैं कैसे भी आपकी इच्छा हो वह भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से पूरी हो जाए तो दोस्तों एक सौ आठ आंकड़े के फूल की माला बनाइए और वह भगवान भोलेनाथ को सोमवार के दिन चढ़ा दीजिए। अगर आपने यह उपाय कर लिया तो दोस्तों मान के चलिए कैसे ही इच्छा हो आपकी वह पूरी हो जाएगी, क्योंकि आंकड़े के फूल होते हैं भगवान भोलेनाथ जी को बहुत ही प्रिय होते हैं। कहा जाता है आंकड़ों के फूल में भगवान गणेश जी का भी आशीर्वाद होता है। तो दोस्तों यह उपाय करना मत भूलिएगा। पांचवा, अगर आपके व्यापार में आपको लगातार घाटा हो रहा है और आप चाहते हैं कि आपका जो लगातार घाटा आप सह रहे हैं वह बंद हो जाए तो यह उपाय कर लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। कच्चे दूध में तिल मिलाकर के भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करें और यह उपाय अगर आपने इस सोमवार के दिन कर लिया तो आपके व्यापार में जो आपको लगातार घाटा हो रहा है वह घाटा होना बंद हो जाएगा। छठा, अगर आप किसी रोग से पीड़ित हैं, अगर आपको किसी बीमारी ने धर लिया है और आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान हैं, आप चाहते हैं कि आपकी बीमारी आपका रोग बिल्कुल ठीक हो जाए तो सोमवार किसी भी शिवालय जाएं, पहले भगवान भोलेनाथ जी का अभिषेक एक पवित्र जल से करें जिसमें गंगाजल मिला हो। फिर आपको भगवान भोलेनाथ जी का अभिषेक फिर से गन्ने के रस से करना है। फिर आपको भगवान भोलेनाथ का अभिषेक शुद्ध पानी से करना है। अगर यह उपाय आपने इस ज्येष्ठ महीने के पहले सोमवार को किसी भी समय सोमवार के दिन कर लिया तो मान के चलिए दोस्तों बड़ी बीमारी ने आपको पकड़ रखा हो, कितनी बीमारी से आप ग्रस्त असित हो, आप एकदम ठीक हो जाएंगे। अब दोस्तों, कई लोगों की जो इच्छा होती है वह यह इच्छा होती है कि उनके जीवन में उनको एक संतान की हासिल हो जाए, एक विद्वान संतान की हासिल हो जाए, तो आपको क्या करना चाहिए? सोमवार के दिन किसी भी शिवालय जाएं, तीन पत्ते वाला चिकना बेलपत्र भगवान भोलेनाथ जी को सेहत लगा करके अर्पित कर दें। अगर सोमवार के दिन यह उपाय कर लिया तो दोस्तों कैसी भी आपकी इच्छा हो, पुत्र की, पुत्र की, पुत्री की, विद्वान पुत्र की, वह आपकी अवश्य ही पूरी होगी और आपके जीवन में आपको एक विद्वान पुत्र या पुत्री की हासिल होगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। आपसे निवेदन है, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।